Welcome to KARM&CO Education, strive to excellence.
Hi friends, this is Priya Kashyap, KARM&CO Education में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे twenty fourth August two thousand twenty से लिए गए important MCQs। So guys, video को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी के साथ जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा आप इस वीडियो का डाउन जो पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आप लोगों से कल पूछा गया था। क्वेश्चन था, श्रीलंका में निम्न में से किस ने जो है चौथी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में जो है शपथ ली? ऑप्शन थे महिंदा राजपक्षे, राणा सिंघे प्रेमदास, गोतबया राजपक्षे या रानिल विक्रमसिंघे। जो करेक्ट आंसर था इसका वो था ए, महिंदा राजपक्षे। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं श्रीलंका पीपल्स पार्टी के जो है चौथ जो है सेवेंटी फोर वर्षीय नेता महिंदा राजपक्षे ने जो है नौ अगस्त दो हज़ार बीस को चौथी बार जो है देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। और महिंदा राजपक्षे के जो छोटे भाई और श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं गोतबया राजपक्षे ने जो है उन्होंने जो उन्हें प्रधानमंत्री की शपथ जो दिलाई थी। और श्रीलंका में जो है सिक्सटी एट लाख मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया और जो है मतदान का जो प्रतिशत रहा वो फिफ्टी नाइन पॉइंट नाइन रहा था। और महिंदा राजपक्षे दो हज़ार पाँच से दो हज़ार पंद्रह के बीच करीब एक दशक तक जो है देश के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस देश के साथ बुंदेलखंड जल प्रबंधन परियोजना के लिए जो है समझौता किया है? ऑप्शन है फ्रांस, इजराइल, रूस या जापान। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है बी, इजराइल। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है, उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है राज्य के बुंदेलखंड क्षेत्र में जल संसाधनों के प्रबंधन के लिए जो है इजराइल सरकार के साथ जो है सहयोग की योजना पर जो है हस्ताक्षर किए हैं, जो कि ग्रीष्मकाल में पीने का जो योग्य पानी की कमी का जो है सामना करता है। भारत इजराइल बुंदेलखंड जल परियोजना के लिए जो है सहयोग की योजना पर दो साल की अवधि के लिए जो है हस्ताक्षर किए गए हैं और बाद में इसे बढ़ाया भी जाएगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के कार्य के पीड़ितों के मन जो है मनाने वाला अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है अठारह अगस्त, उन्नीस अगस्त, बीस अगस्त या बाईस अगस्त। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है डी, बाईस अगस्त। डिटेल्स देखेंगे।
डिटेल्स हैं दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय दिवस। इट मीन्स जो है ये दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो कि धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के कार्य के पीड़ितों का स्मरण करते हुए जो है 22 अगस्त 2020 को मनाया जा रहा है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर किथ रोवले ने हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में जो है लगातार दूसरे वर्ष शपथ ली है? ऑप्शन है मैक्सिको, बारबाडोस, त्रिनिदाद और डोबे टोबेगो या डोमिनिकन गणराज्य। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है सी, त्रिनिदाद और टोबेगो। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं डॉक्टर किथ रोवले ने जो है 19 अगस्त 2020 को लगातार जो है पाँच साल के कार्यकाल के लिए त्रिनिदाद और टोबेगो के प्रधानमंत्री के रूप में जो है शपथ ली है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने हाल ही में ट्राइफेड के ट्राई फूड प्रोजेक्ट के लिए दो तृतीय प्रसंस्करण केंद्र शुरू किए हैं। दोनों इकाइयों को किन शहरों में लॉन्च किया गया है? ऑप्शन है रायगढ़ और जगदलपुर, पुणे और बिलासपुर, ठाणे और हुबली या सतारा और बालासोर। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, रायगढ़ और जगदलपुर। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री श्री अर्जुन मुंडा ने जो 20 अगस्त 2020 को ट्राइफेड जनजातीय के जो मामलों के मंत्रालय की ट्राइफूड परियोजना की शुरुआत की और जिसका उद्देश्य जो है उद्देश्य है बेहतर पन जो है वनोपज और मूल्य सर्व जो है सर्वधन के माध्यम से जो आदिवासियों की आय में वृद्धि करना इसका उद्देश्य है। और ट्राई फूड प्रोजेक्ट के साथ जो है शुरू करने के लिए कि जो है दो तृतीय जो है प्रसंस्करण भी के जो प्रसंस्करण केंद्र हैं वो लॉन्च किए गए हैं। और केंद्र में से एक जो है रायगढ़ जो कि महाराष्ट्र में है और दूसरा जो है जगदलपुर जो कि छत्तीसगढ़ में है उसमें शुरू किया गया है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वे किस खेल से जुड़े थे? ऑप्शन है फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी या गोल्फ। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है बी, क्रिकेट। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं दिग्गज क्रिकेट जो क्रिकेटर हैं गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन का जो है दिल के दौरा पड़ने से जो है निधन हो गया है। जो उनकी आयु थी वो 89 इयर्स के थे और उन्होंने जो है भारत में केवल प्रथम श्रेणी क्रिकेट में 1948 से जो है 1963 तक दाएं हाथ के जो मध्यम गति के गेंदबाज के रूप में खेला था। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांसिस्को आसियो को जो है किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है बेनिन, गेबॉन या इक्वेटोरियल गिनी या आइवरी कोस्ट। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है सी, इक्वेटोरियल गिनी। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है फ्रांसिस्को असू को जो है इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से जो है नियुक्त किया गया है और यह असू का जो है पीएम के रूप में लगातार तीसरा कार्यकाल है और उन्होंने पहली बार जो है 2016 के इक्वेटोरियल गिनी का जो है पीएम जो है नियुक्त किया गया था। इसी के साथ देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम मंत्रालय ने श्रम ब्यूरो को का जो लोगो लॉन्च किया है, जो श्रम ब्यूरो के तीन लक्ष्यों का प्रतिनिधित्व करता है, इनमें से कौन सा लक्ष्य नहीं है? ऑप्शन है वैधता, विश्वसनीयता, सटीकता या इम्प्रेशन। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है डी। डी। इसमें जो है इनमें से जो लक्ष्य नहीं है वो है इम्प्रेशन। एक बार डिटेल्स देखेंगे इसी के साथ। डिटेल्स है श्रम और रोजगार राज्य मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार ने जो है 20 अगस्त 2020 को श्रम ब्यूरो का जो आधिकारिक लोगो लॉन्च किया है, जो कि नए लॉन्च किया गया लोगो गुणवत्ता डेटा का उत्पादन करने के लिए लेबर ब्यूरो की जो तीन लक्ष्यों का जो है प्रतिनिधित्व करता है, जो कि है सटीकता, वैधता और विश्व विश्वसनीयता। और इस प्रकार का यह दर्शाता है कि लेबर ब्यूरो का एक डेटा आधारित संगठन है जो कि श्रमिकों और काम से संबंधित डेटा से जो है संबंधित है। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सद्भावना दिवस किस नेता की जयंती को मनाने के लिए मनाया जाता है? ऑप्शन है एपीजे अब्दुल कलाम, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी या चौधरी चरण सिंह। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है बी, राजीव गांधी। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं, हर साल जो है भारत दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती मनाने के लिए जो है 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है। और सद्भावना का जो अर्थ है वो है सद्भावना और बंधन, इसका अर्थ है। और राजीव रतन गांधी, इनका जो पूरा नाम था वो था राजीव रतन गांधी। ये जो थे एक भारतीय राजनीतिज्ञ जो है पॉलिटिशियन थे, जिन्होंने जो है 1984 से 1989 तक जो है भारत के छठवें प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया था। और उन्होंने अपनी मां प्रधानमंत्री जो है इंदिरा गांधी की मृत्यु जो है 1984 की हत्या के बाद जो है 40 वर्ष की आयु में सबसे कम उम्र के भारतीय प्रधानमंत्री के मंत्री बनने के लिए जो है कार्यभार भी संभाला था। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैपिटलाइजेशन मार्क तक पहुँचने वाली पहली अमेरिकी कंपनी का नाम बताइए। ऑप्शन है अमेजॉन, वॉलमार्ट, एप्पल या बर्कशायर हैथवे। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है सी, एप्पल। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है 19 अगस्त 2020 को चार सौ सड़सठ पॉइंट सेवेंटी सेवन डॉलर के ऊपर चढ़ने के बाद जो है टेक्नोलॉजी दिग्गज एप्पल जो कंपनी है पहली सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाली अमेरिकी कंपनी बन गई है, जो कि दो ट्रिलियन डॉलर से अधिक के बाजार पूंजीकरण तक पहुँच गई है। और मार्केट कैप में जो है दो ट्रिलियन की कमाई करने वाली एप्पल दुनिया की एकमात्र दूसरी कंपनी है। इसी के साथ एप्पल कंपनी के बारे में भी जानेंगे। जो इसके सीईओ हैं वो हैं टिम कुक, और जो इसको फाउंड किया गया था वो फर्स्ट अप्रैल 1976 में कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट में इसे फाउंड किया गया था। और जो इसका हेडक्वार्टर स्थित है वो भी कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और जो इसके फाउंडर्स हैं वो हैं स्टीव जॉब्स, स्टीव वॉज़नियक और जो थर्ड वन है वो रोनाल्ड वायन इसके थर्ड जो है इसके फाउंडर्स हैं। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने पहली बार निजी क्षेत्र द्वारा पूरी तरह से निर्मित पिनाका रॉकेटों का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। किस कंपनी ने इस पिनाका रॉकेट को जो विकसित किया है? ऑप्शन है सौर उद्योग भारत, आर्थिक विस्फोटक लिमिटेड, सुरक्षा और खुफिया सेवाएँ या इलेक्ट्रोस्टील कास्टिंग्स। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है बी, आर्थिक विस्फोटक लिमिटेड। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल से भारतीय सेना ने जो है पोखरण में जो है फायरिंग रेंज से हाल ही में जो है निर्मित पहले निजी तौर पर निर्मित पिनाका रॉकेट का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया, जिसने कि सटीक निशाने लगाकर वांछित परिणाम को भी हासिल किए। और रॉकेट का जो निर्माण है आर्थिक विस्फोटक लिमिटेड द्वारा किया गया है और यह भारत में निजी क्षेत्र द्वारा बनाई गई अपनी तरह का पहला गोला बारूद है। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस नोडल एजेंसी का नाम बताइए जो भारत सरकार देश की सभी सरकारी और बैंकों की नौकरियों के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट आयोजित करने जा रही है। ऑप्शन है राष्ट्रीय सरकार रोजगार एजेंसी, अखिल भारतीय भर्ती संघ, राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी या केंद्रीकृत चयन एसोसिएशन। और ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन को जो है सभी कमेंट बॉक्स में अटेंड करेंगे। जो इसका करेक्ट आंसर है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।
सो गाइज ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि लिए गए थे 24 August 2020 से। सो गाइज वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो please like share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी के साथ जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा, जैसे मैंने आपको पहले भी इन्फॉर्म किया, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा आप लोग इस वीडियो का पीडीएफ, जो पीडीएफ है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से। सो गाइज इसी के साथ मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।